Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का Lecture नंबर 70 है। और हमने पिछले वीडियो में payroll के बारे में समझ लिया था कि payroll क्या होता है और इसकी हमें ज़रूरत क्यों है, पे हेड क्या होते हैं और काफ़ी सारी चीज़ें हमने पिछले वीडियो में कवर की थी, ठीक है, जो बेसिक थी। यहाँ पर ये सारा कुछ हम पिछले वीडियो में इसको समझ चुके हैं थ्योरी लेवल पर। यहाँ पर अप्रैल मंथ की हमने ये चार एंट्रियाँ भी कर ली थी। हमने बताया था आप लोगों को कि ये कंपनी बना करके ये चार सिंपल एंट्री जो है, जनरल एंट्री, ये कर लेनी है और हमने भी कर रखी है। यहाँ पर आप देखेंगे ये वाली हमने UPCISS यूट्यूब payroll ये वाली कंपनी पिछले वीडियो में बनाई थी, ठीक है। और इसकी अगर हम यहाँ पर आपको एंट्री दिखाएं यानी कि डे बुक में चले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चारों एंट्रियाँ हमने कर ली हैं। इसके अलावा यहाँ पर हमने कुछ भी नहीं किया है, ठीक है। तो ये कंपनी बनी है और इसमें ये सिंपल सी चार एंट्री हमने कर ली थी। अब आगे बढ़ते हैं और आज हम इस वीडियो में यहाँ पर payroll में काफ़ी सारी चीज़ें कवर करेंगे। जैसे यहाँ पर मई मंथ की यहाँ पर जो हमारा पहला क्वेश्चन है, ये पहला क्वेश्चन ही है। यहाँ पर मिस्टर गुलाब चंद जो कि बिजनेस के ऑनर हैं, इन्होंने क्या किया है, यहाँ पर तीन एम्प्लॉय को यहाँ पर अपॉइंट किया है, ठीक है। कौन कौन से हैं? Manoj Verma as accountant manager, Rahul Rai हैं सेल्स मैनेजर और पूजा वर्मा है प्रोडक्शन मैनेजर। और इसी तरह से और भी बहुत सारे एम्प्लॉय हो सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम तीन एम्प्लॉय को लेकर के चलेंगे। हालांकि एम्प्लॉय कितने भी हों, सारा काम हमें बार बार रिपीट नहीं करना होता। जैसे पे हेड वगैरह जो है, ये basic pay, T A, D A, H R A, ये तीन एम्प्लॉय हैं तो तीन बार नहीं बनाने हैं, सिर्फ एक बार बनाने हैं। फिर वो तीन एम्प्लॉय हों, चार हों, पचास हों, सौ हों, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। सिर्फ हमें एम्प्लॉय क्रिएट करने होंगे। अगर सौ एम्प्लॉय हैं तो हमें सौ एम्प्लॉय क्रिएट करने होंगे। जैसे अब क्रिएट कैसे करते हैं वो अभी हम आपको बताएंगे, ठीक है। चलिए फिलहाल यहाँ पर तीन एम्प्लॉय हमने लिए हैं एग्जाम्पल के लिए। और यहाँ पर इनका जो पे स्ट्रक्चर है वो नीचे बताया गया है, ठीक है। नीचे बताया गया है मतलब इनका जो बेसिक पे है, अब यहाँ पर देखेंगे पे हेड, ये सब क्या है, पे हेड है, ठीक है। तो यहाँ पर जो पे हेड है यानी कि बेसिक पे जो है ये मनोज वर्मा का कितना है, आठ हज़ार रुपये पर मंथ, ठीक है। मनोज वर्मा का बेसिक पे कितना है, आठ हज़ार रुपये पर मंथ। राहुल राय का यहाँ पर सात हज़ार है, पूजा वर्मा का यहाँ पर छः हज़ार है, क्लियर है। तो यहाँ पर ये हो गया। ओवर टाइम का, ओवर टाइम जो है अगर मनोज वर्मा करते हैं तो सौ रुपये पर आवर मिलेगा, राहुल राय करते हैं तो फिफ्टी रुपीज़, और यहाँ पर पूजा वर्मा है तो यहाँ पर अस्सी रुपये उनको जो है मिलेगा एक घंटे का एक्स्ट्रा। I think यहाँ पर आप समझ रहे होंगे, ठीक है। तो जितने घंटे काम करेंगे उतने घंटे का ओवर टाइम वो कैलकुलेट होगा और ये सारी कैलकुलेशन अपने आप होगी, ठीक है। payroll पर इन सब का रिकॉर्ड हम इसीलिए तो रख रहे हैं ताकि हमें कैलकुलेशन ना करनी पड़े, ठीक है। जैसे यहाँ पर बेसिक पे और उस पर ओवर टाइम का जोड़ो, फिर टीए का जोड़ो, यहाँ पर डीए और एचआरए परसेंटेज में होता है, और इस तरह से बहुत सारे पे हेड होते हैं, यानी कि जहाँ पर हमें कुछ यानी कि एम्प्लॉय को अर्निंग भी होती है और उसके सैलरी से कुछ डिडक्शन यानी कि कटौती भी होती है। तो ये सारी कैलकुलेशन हमें मैनुअली ना करनी पड़े, इसीलिए हम payroll का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिक पे हो गया, ओवर टाइम भी हो गया, टीए यानी कि ट्रैवल अलाउंस यानी जो आने जाने का खर्चा है वो आठ सौ रुपये फ्लैट पर मंथ मिलेगा। यानी कि यहाँ पर ये अलग अलग डिफाइन नहीं किया गया है, इसका सीधा मतलब यही है कि आठ सौ रुपये तीनों लोगों को दिया जाएगा। ये अलग अलग भी हो सकता था, ठीक है, यहाँ पर ये अलग अलग भी हो सकता था। फिलहाल यहाँ पर आठ सौ रुपये तीनों लोगों को, मनोज वर्मा को भी आठ सौ, राहुल राय को भी और पूजा वर्मा को भी, ठीक है। जो अलग अलग था वो यहाँ पर हमने कॉलम बना दिए थे इस तरह से। बाकी जो चीज़ें बची है वो सभी के लिए अप्लाई होती हैं। I think यहाँ पर आप समझ गए होंगे, ठीक है।
चलिए, तो यहाँ पर आठ सौ रुपये फ्लैट पर मंथ का मतलब यह है कि हर महीने आठ सौ रुपये दिया जाएगा। बाकी मतलब दो तीन महीने तक ऐसे चलता रहेगा, कभी घटाना बढ़ाना हो तो हम इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। किसी भी एम्प्लॉय की सैलरी कम ज़्यादा कभी भी करनी हो आराम से कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं, बताएंगे भी। फिर यहाँ पर डीए की बात करें तो यहाँ पर जो डीए है ये परसेंटेज के हिसाब से चलेगा, ठीक है। डीए यानी कि डियरनेस अलाउंस, ये परसेंटेज के हिसाब से चलेगा। टीए में क्या था कि फ्लैट था, यानी आठ सौ रुपये पर मंथ मिलेगा तो मिलेगा, कि सैलरी आपकी कितनी भी हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जो डीए है तो यहाँ पर बताया गया है as per law on current earning total, यानी कि जो आपकी करंट अर्निंग होगी उसके हिसाब से यहाँ पर इसका एक लॉ है। लॉ का मतलब इसका एक रूल है, उस रूल के हिसाब से यहाँ पर इसका एक स्लैब, इसको बोलते हैं एक्चुअली स्लैब, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए स्लैब क्या है कि अगर आपकी जो बेसिक पे है यानी कि सैलरी क्या है तो बेसिक पे, तो बेसिक पे अगर आपका बीस हज़ार से कम है, कितना, बीस हज़ार से कम है तो आपका पाँच परसेंट लगेगा डीए, लगेगा मतलब कि आपको मिलेगा, ठीक है। अगर मान लेते हैं पंद्रह हज़ार आपकी सैलरी है तो पंद्रह हज़ार जो है वो बीस हज़ार से नीचे होगी, तो पंद्रह हज़ार पे पाँच परसेंट आपको डीए यानी कि डियरनेस अलाउंस जो है ये आपको दिया जाएगा। यानी पंद्रह हज़ार प्लस पंद्रह हज़ार का पाँच परसेंट निकालने के बाद जो आएगा वो जोड़ करके आपको टोटल दिया जाएगा। I think यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हम बोल रहे हैं। इसी तरीके से अगर आपकी जो सैलरी है वो बीस हज़ार से ऊपर और चालीस हज़ार के बीच में, यानी बीस से चालीस के बीच में है तो आपको छः परसेंट दिया जाएगा बेसिक पे के ऊपर। और इसके अलावा आपकी सैलरी कितनी भी हो, जैसे चालीस के ऊपर है, पचास साठ सत्तर या एक लाख के आसपास है, तो वहाँ पर आपको आठ परसेंट दिया जाएगा। एल्स यानी कि आठ परसेंट, ठीक है। चालीस के ऊपर अगर है तो आठ परसेंट। तीन यहाँ पर स्लैब दिए गए हैं। ये कंपनी टू कंपनी जो है वो चेंज हो सकते हैं, अलग हो सकते हैं। I think यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे, क्योंकि जो डीए है, डीएनएस अलाउंस, ये कंपनी देती है, इसमें गवर्नमेंट का कोई हस्तक्षेप नहीं है। तो इस वजह से ये जो यहाँ पर परसेंटेज है ये कहीं भी कम ज़्यादा हो सकते हैं, स्टेट वाइज कंपनी वाइज कम ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। बाकी कुछ चीज़ें जो होती हैं वो यहाँ पर गवर्नमेंट के थ्रू जुड़ी होती हैं, तो वो गवर्नमेंट डिसाइड करती है। जैसे पीएफ वगैरह हो गया, कितना कटना है वो सब गवर्नमेंट डिसाइड करती है। कुछ चीज़ें कंपनी डिसाइड करती है। तो यहाँ पर ये कंपनी ये भी डिसाइड कर सकती है कि डीए जो है ये आपको डीएनएस अलाउंस यानी कि महंगाई भत्ता दिया जाए कि ना दिया जाए और कितना परसेंट दिया जाए, वो डिसाइड कर लेगी। जो भी होगा आप बना सकते हैं। फिर यहाँ पर एचआरए की बात करें तो एचआरए यानी कि हाउस रेंट अलाउंस, यानी जो आप रहते हैं किराया वगैरह, ये भी कुछ कंपनियां देती हैं। तो जो कंपनियां देती हैं जैसे ट्वेंटी परसेंट ऑफ बेसिक पे, अब यहाँ पर बीस परसेंट जो है सभी के बेसिक पे पर दिया जाएगा, ठीक है, ये पर मंथ दिया जाएगा, तो ये हो गया। बाकी फ्लैट भी हो सकता है, यानी कि हो सकता है कि कुछ कंपनियाँ फिक्स कर दें कि आपको परसेंटेज के हिसाब से नहीं बल्कि हज़ार रुपये या दो हज़ार रुपये आपको फिक्स दिया जाएगा, या परसेंटेज कम ज़्यादा भी हो सकता है। I think यहाँ पर आप समझ रहे होंगे, ठीक है। हमें चीज़ों को लॉजिकली समझना है, रट्टा नहीं मारना है, ठीक है। तो ये कभी भी चेंज हो सकता है, कंपनी टू कंपनी डिपेंड करता है, ठीक है। बाकी ऐसा भी हो सकता है जैसे यहाँ पर आप डीए में देखेंगे ना, डीए में ये फॉर्मूला चल रहा है, यानी बीस हज़ार से नीचे तो पाँच परसेंट, चालीस हज़ार से नीचे छः परसेंट, इसके अलावा तो आठ परसेंट। अगर इसमें एचआरए में भी हम करना चाहें ये भी कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर अभी तो बीस परसेंट बेसिक पे के ऊपर तीनों लोगों को सेट कर दिया गया है, अगर, अगर चाहें तो अलग अलग भी कर सकते हैं और कोई भी फॉर्मूला लगा सकते हैं, वो सब हम देखेंगे जब इसको प्रैक्टिकली देखेंगे।
बोनस की बात करें तो bonus as user defined value, क्योंकि देखिए बोनस जो है ना तो हम फ्लैट, कोई भी कंपनी किसी एम्प्लॉय को बोनस जो है वो परसेंटेज के हिसाब से या फ्लैट यानी कि हर महीने तुमको 500 बोनस दिया जाएगा, ऐसा नहीं होता। बोनस जो होता है ये यूज़र डिफाइंड वैल्यू होती है, यानी कि जिस महीने आपको बोनस दिया जाना होगा दिया, दे दिया जाएगा, जितने रुपए दिया जाना होगा दे दिया जाएगा, बाकी कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ये क्या हो गया, as user defined value. Canteen deduction यहाँ पर देखिए 600 पर मंथ फ्लैट कट रहा है, यानी कि सभी के लिए छः सौ रुपये पर मंथ कैंटीन डिडक्शन होगा, इसमें कोई परसेंटेज वगैरह नहीं है। छः सौ रुपये हर महीने कटेगा, आप कैंटीन में जाएँ या ना जाएँ, उसमें कुछ मतलब उसका यूज़ करें या ना करें उससे फ़र्क नहीं पड़ता। बाकी अगर चेंज करना चाहें तो सबके लिए अलग अलग भी कर सकते हैं, कैसे करेंगे वो हम आगे देखेंगे। फिर यहाँ पर ये आपके जो है डिडक्शन है, देखिए कैंटीन डिडक्शन ये भी डिडक्शन था, पीटी यानी प्रोफेशनल टैक्स, तो ये भी ये क्या है, डिडक्शन है। अब ये क्या है, तो इसमें यहाँ पर as per law on current earning total, ये यहाँ पर एक फार्मूला चलेगा जिसमें 5000 से नीचे अगर आपका सैलरी है तो 0% यानी प्रोफेशनल टैक्स नहीं कटेगा। 0% नहीं बल्कि ये वैल्यू है, ध्यान रखना। यहाँ पर ये जो 5%, 6%, 8% था ये परसेंट था, लेकिन यहाँ पर जो है ये वैल्यू है। वैल्यू का मतलब इसमें परसेंट के हिसाब से नहीं कटेगा। अगर आपकी 5000 से नीचे सैलरी है तो आपको एक रुपये भी नहीं देना, यानी जीरो रुपीज़ देना है। अगर आपकी 8000 से नीचे है, ठीक है, ये I think अस्सी हज़ार हो गया, हाँ हाँ ये थोड़ा सा गड़बड़ है, यहाँ पर क्या होगा 8000 होगा, ठीक है, ध्यान रखना। ये क्या होगा 8000 होगा, एक जीरो यहाँ पर एक्स्ट्रा हो गया, इसको हम करेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर क्या होगा 8000 से अगर नीचे है तो यहाँ पर आपका साठ रुपये पर मंथ जाएगा, ठीक है, मतलब फ्लैट है साठ रुपये पर मंथ, लेकिन फॉर्मूला चल रहा है। अगर दस हज़ार से नीचे है तो सौ रुपये और पंद्रह हज़ार से नीचे है तो डेढ़ सौ रुपये, और इसके अलावा यानी पंद्रह हज़ार से ऊपर आपकी सैलरी कितनी भी हो आपको दो सौ रुपये देना है प्रोफेशनल टैक्स का पर मंथ, ठीक है, ये डिडक्शन होता है। तो I think आप समझ गए होंगे, अभी इसको हम देखेंगे। और ई पी एफ यानी एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड जो है ये लॉ यानी कि ट्वेल्व परसेंट ऑन बेसिक पे, बारह परसेंट जो है ये आपका बेसिक पे के ऊपर लिया जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये जो आपके हैं ये क्या है, पे हेड है। अब यहाँ पर ये इसको हमने क्वेश्चन को तो आपको समझा दिया। अब यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या करना है, देखिए एम्प्लॉय कैटेगरी बनानी है। अब ये जो कैटेगरी है, ग्रुप है, तो ये हम चाहें तो ना भी बनाएं, स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये क्यों बनाई जाती है, जैसे हमने बताया ना कि जैसे कंपनी है जिसमें 500 वर्कर काम करते हैं, अब ये 500 वर्कर काम करते हैं तो इसको कैसे हम कैटेगरी वाइज मैनेज कर सकते हैं। हम कैटेगरी बना सकते हैं, किसी भी कैसे भी कैटेगरी बना सकते हैं, सेक्शन वाइज बना सकते हैं, डिपार्टमेंट के हिसाब से बना सकते हैं। जैसे पाँच सौ वर्कर टोटल है कंपनी में तो उसका अलग अलग डिपार्टमेंट होगा। जैसे मान लेते हैं हंड्रेड एम्प्लॉय जो है वो किसी अलग टाइप के डिपार्टमेंट में काम करते हैं, कुछ परचेज से रिलेटेड है यानी परचेज रॉ मटेरियल में काम करते हैं, या कुछ सेल्स से रिलेटेड हैं, कुछ सामान बेचने का काम करते हैं, या वगैरह वगैरह अलग अलग डिपार्टमेंट हम बना सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर एम्प्लॉय कैटेगरी बनाई गई, तो एम्प्लॉय कैटेगरी हमने हेड ऑफिस की बना ली। अब देखिए ऐसा भी हो सकता है कि एक कंपनी है जिसके कई सारी ब्रांचेस हैं, तो ब्रांच वाइज अगर एक ही जगह से एम्प्लॉय को मैनेज किया जा रहा है तो वो क्या कर सकता है कि अपना हेड ऑफिस या फिर ब्रांच नेम से भी कैटेगरी बना सकता है कई सारी, ठीक है। तो जब आगे वो एम्प्लॉय क्रिएट करेगा तो उसी कैटेगरी में रखेगा, जिससे वो कभी भी डेटा को फिल्टर कर सकता है, ठीक है। हमने समझा है कि कैटेगरी और ग्रुप इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि हम कभी भी डेटा को जो है अगर एनालिसिस करनी हो तो हम उसको उसके हिसाब से फिल्टर कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एम्प्लॉय एक जो है कैटेगरी बनाई हेड ऑफिस की, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर एक एम्प्लॉय ग्रुप बना लिया। अब हम कैटेगरी के अंदर ग्रुप भी बना सकते हैं। अब देखिए कैटेगरी इसकी हेड ऑफिस की है और ग्रुप इसका मैनेजर का है, तो अब मैनेजर का ग्रुप बना लिया। तो अब कंपनी में क्या है कि अलग अलग टाइप के मैनेजर हैं, कोई अकाउंटेंट मैनेजर है, कोई सेल्स मैनेजर है, कोई परचेज मैनेजर है, मतलब अलग अलग टाइप के मैनेजर हैं। तो हम क्या करेंगे कि जितने भी मैनेजर हैं उनको मैनेजर नाम के ग्रुप में रख लेंगे और अलग अलग इसी तरह से ग्रुप भी बना सकते हैं। फिलहाल तो यहाँ पर हमने एक कैटेगरी और एक ग्रुप बनाया है, कैटेगरी हेड ऑफिस की और ग्रुप जो है वो मैनेजर का बनाया है, ठीक है। अब ये दोनों चीज़ें कैसे क्रिएट करेंगे tally Prime में, चलिए देखते हैं पहले, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने नंबर भी डाल रखे हैं, नंबर एक, नंबर दो, ठीक है। तो यहाँ पर कैटेगरी और ग्रुप बना लेना है, तो उसके लिए चलते हैं tally Prime में। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर वैसे तो हमें डेट चेंज करनी है, लेकिन यहाँ पर डेट चेंज करने का कोई मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी हम एंट्री तो करने जा नहीं रहे, हम अभी यहाँ पर कैटेगरी और ग्रुप बना रहे हैं, ठीक है। जब एंट्री करेंगे तब डेट चेंज कर लेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पर कैटेगरी ग्रुप बनाने के लिए हमें सिंपली जाना है क्रिएट में। Tally Prime में हमें कुछ भी क्रिएट करना हो हमें क्रिएट में ही जाना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर चलते हैं क्रिएट में। क्रिएट में यहाँ पर आप जाएंगे तो जब हमने payroll ऑप्शन जो है वो ऑन कर रखा है तो यहाँ पर आपको payroll मास्टर से रिलेटेड ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। payroll हमने ऑन किया था जब कंपनी बनाई थी, अगर नहीं आपने ऑन किया तो सिंपली यहाँ पर यानी कि जो आपका होम पेज है गेटवे ऑफ टैली, यहाँ पर आप F11 की प्रेस करेंगे और यहाँ से आप जो है पे मेंटेन payroll इस ऑप्शन को यस कर लें, ठीक है। ये हमने पिछले वीडियो में एक्सप्लेन भी किया था। वापस आते हैं, हमने इसको ऑन कर रखा है, चलते हैं क्रिएट में और यहाँ पर payroll मास्टर्स, ठीक है, ये ऑप्शन जो है यहाँ पर आपको मिलेंगे। और आप में अगर कुछ कम ज़्यादा है तो आपको पता है यहाँ पर शो मोर करेंगे तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन जो एक्टिव नहीं होंगे यानी कि जो हाइड होंगे वो भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो शो मोर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे जो कि payroll मास्टर से रिलेटेड है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या करना है, एम्प्लॉय कैटेगरी, एम्प्लॉय ग्रुप यहाँ पर बना लेते हैं। फिलहाल एम्प्लॉय कैटेगरी बनाते हैं। तो चलते हैं एम्प्लॉय कैटेगरी में, सिंपल है, एंटर किया और यहाँ पर हेड ऑफिस, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने हेड ऑफिस नाम की एक कैटेगरी बनाई और यहाँ पर एलोकेट रेवेन्यू आइटम इसको यस करेंगे, बाकी नो करके इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये बन गई सिंपल कैटेगरी। इसके अलावा अगर आपको और कैटेगरी बनानी है यानी कि आ, किसी ब्रांच की या मल्टीपल ब्रांचेस हैं तो ये आप कैटेगरी बना सकते हैं जितनी चाहें। फिलहाल हमने एक कैटेगरी बनाई है। फिर यहाँ पर चलते हैं एम्प्लॉय ग्रुप में, दूसरा ऑप्शन है एम्प्लॉय ग्रुप में चलेंगे और यहाँ पर हम एक ग्रुप बनाते हैं। तो सबसे पहले तो हम कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर स्पेस बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा प्राइमरी कॉस्ट कैटेगरी में रखना है या फिर हेड ऑफिस में, ठीक है। तो यहाँ पर हमने हेड ऑफिस बना रखा है तो हेड ऑफिस में रख लेंगे इसको। और यहाँ पर जो हमारा ग्रुप नेम रहेगा वो मैनेजर है, वो क्या है, मैनेजर है। कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन नहीं। अंडर यहाँ पर इसको हम प्राइमरी रखेंगे। डिफाइन सैलरी डिटेल, देखिए डिफाइन सैलरी डिटेल, तो इसमें क्या हो रहा है कि जो जितने भी मैनेजर हैं, अगर आपकी कंपनी में जितने भी मैनेजर हैं उन सभी की सैलरी अगर सेम है, यानी उनका जो ओवर टाइम का मतलब पर आवर के हिसाब से जो चार्ज है और जो भी चीज़ें है वो अगर सेम है तो यहाँ पर आप मैनेजर ग्रुप के लिए डायरेक्टली सैलरी डिफाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको मैनेजर में जितने भी मतलब एम्प्लॉय होंगे उनको एक एक करके सैलरी डिफाइन करना नहीं पड़ेगा। लेकिन मैनेजर में कुछ अकाउंटेंट मैनेजर हैं, कुछ सेल्स मैनेजर हैं, लेकिन अगर उनकी सैलरी अलग अलग है, जैसे जो हमारा क्वेश्चन है उसमें सबकी सैलरी अलग अलग है, तो यहाँ पर हम सैलरी डिफाइन नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ से अगर सैलरी डिफाइन कर देंगे तो जो मैनेजर वाला ग्रुप है सभी के लिए हो जाएगा। तो यहाँ पर इसे हम नो रखेंगे और ऐसे ही एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया। और बाकी इसके स्क्रीनशॉट वगैरह हमने दे रखे हैं नोट्स में, यहाँ से आप अगर कभी कंफ्यूज होते हैं तो देख सकते हैं। चलिए, तो यहाँ पर ये कैटेगरी और ग्रुप बन गया। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर एम्प्लॉय क्रिएट करते हैं, यानी हमारे तीन एम्प्लॉय हैं, तो यहाँ पर एम्प्लॉय कैसे क्रिएट करेंगे, सिंपली कुछ नहीं करना है, यहाँ पर हमें चलना है tally prime में, वापस आते हैं पहले तो, और एम्प्लॉय कैटेगरी देखिए हो गया, ठीक है, कैटेगरी हो गया, ग्रुप हो गया, और यहाँ पर तीसरे नंबर पर है एम्प्लॉय, यानी कि हमारे कंपनी में जितने भी एम्प्लॉय हैं वो सारे एम्प्लॉय यहाँ से क्रिएट करने पड़ेंगे। तो चलते हैं एम्प्लॉय में, और यहाँ पर एम्प्लॉय में सबसे पहले तो कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, तो अभी तो by default primary cost category आ रहा है। वापस चलते हैं, स्पेस बटन प्रेस करेंगे और हेड ऑफिस को सेलेक्ट कर लेंगे, यानी कि हेड ऑफिस वाली कैटेगरी में हम कुछ एम्प्लॉय को बनाएंगे जो कि हमारे हेड ऑफिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। I think समझ रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पहला हमारा एम्प्लॉय कौन है, मनोज वर्मा, ठीक है। तो ये तो हमने स्क्रीनशॉट दे रखा है, बाकी अगर आप क्वेश्चन से देखना चाहें तो यहाँ से आ सकते हैं। एक काम करते हैं, इसका एक हम स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, ठीक है, ताकि हमें बार बार ऊपर स्क्रॉल ना करना पड़े। तो ये पूरा क्वेश्चन हमने ले लिया, अब ज़रूरत पड़ेगी तो इसी को हम देख लेंगे, ठीक है। I think यहाँ पर आप समझ रहे होंगे। चलिए नीचे आते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले मनोज वर्मा जो एम्प्लॉय हैं इनको क्रिएट करना है। अब यहाँ पर इसमें एम्प्लॉय क्रिएट करते समय हमें बेसिकली कुछ खास नहीं करना होता, बस ये बताना होता है कि कैटेगरी कौन सी है, एम्प्लॉय नेम क्या है, ठीक है, अंडर किसके जाएंगे, अंडर का मतलब कि वो मैनेजर हैं या जो आपने ग्रुप बना रखे हैं कौन से ग्रुप में रखना है वो यहाँ पर हमें बताना होता है, ठीक है। तो मैनेजर बता दिया, ठीक है। डेट ऑफ ज्वाइनिंग यानी कब ये ज्वाइनिंग कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें तो देखिए अगर ओरिजिनल काम करेंगे तो पता ही होंगी आपको। फिलहाल यहाँ पर अभी हम फर्स्ट मई सेट कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। यहाँ पर 2021 है, इसमें 2022 हम सेट करेंगे, ठीक है। डेट का यहाँ पर आप जो है अपने हिसाब से रखें, डेट को लेके कंफ्यूज ना हो। फिर यहाँ पर डिफाइन सैलरी डिटेल, यहाँ पर इस ऑप्शन को नो रखेंगे क्योंकि हम सैलरी जो डिफाइन करेंगे वो बाद में करेंगे, अभी नहीं करेंगे, ठीक है। हम चाहें तो अभी कर सकते हैं लेकिन इसको हम बाद में करेंगे, सबसे लास्ट में सैलरी को डिफाइन करेंगे क्योंकि अभी हमारे कोई भी पे हेड वगैरह नहीं बने हैं तो सैलरी अभी डिफाइन नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर अभी क्या करेंगे, इसको नो रखेंगे। और फिर यहाँ पर कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन देनी है, जैसे एम्प्लॉय नंबर तो जीरो वन टू थ्री ऐसे कर सकते हैं। डिजिग्नेशन इनका यानी ये क्या करते हैं, अकाउंटेंट है क्या है, फंक्शन क्या है, काम क्या करते हैं, लोकेशन क्या है, जेंडर क्या है, date of birth, blood group, father name, address, phone number, email number, ठीक है, मतलब ईमेल आईडी। तो ये सारी डिटेल जो है ये जनरल इन्फॉर्मेशन के अंतर्गत आती है जो आप आराम से भर सकते हैं, इसमें कुछ खास नहीं किया गया है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर क्या करते हैं, तीनों एम्प्लॉय को फटाफट क्रिएट करते हैं, मनोज वर्मा, पूजा और राहुल राय। तो यहाँ पर चलते हैं tally prime में, सबसे पहले हेड ऑफिस नेम, यहाँ पर सबसे पहले मनोज को क्रिएट कर लेते हैं, हालांकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता पहले किसको क्या कर रहे हैं, तो मनोज वर्मा, ठीक है, एंटर करेंगे। अंडर यहाँ पर ये जाएंगे किसके, अंडर जाएंगे यहाँ पर मैनेजर, ठीक है, मैनेजर यहाँ मैंने पहले ही बना रखा था, ठीक है। और इनकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या है, तो यहाँ पर ये फर्स्ट अप्रैल 2022 है। यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट में देखेंगे 21 है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, हमने जो कंपनी क्रिएट की है वो 22 में क्रिएट की है, तो यहाँ पर 22 रखेंगे, ठीक है। एंटर करेंगे, सैलरी डिटेल यहाँ पर नो और एम्प्लॉय नंबर यहाँ पर जीरो वन दे देते हैं। और ये क्या है, अकाउंटेंट हैं, तो यहाँ पर डाल सकते हैं। और बाकी जो डिटेल है वो यहाँ पर हम स्किप कर देते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर प्रोवाइड बैंक डिटेल, यहाँ पर इसे हम नो रखेंगे, क्योंकि अगर इसे यस करेंगे तो यहाँ पर हमें एम्प्लॉय की सारी जो डिटेल है, account number, IFSC, bank name, branch name, सारी चीज़ें डालनी है। अगर आपके पास है तो यहाँ पर आप इसको भी डाल सकते हैं। वापस आते हैं, फिलहाल तो नो करते हैं। और फिर यहाँ पर स्टैट्यूटरी डिटेल यानी टैक्स से रिलेटेड इसकी इन्फॉर्मेशन। अब जैसे जो ये एम्प्लॉय यानी मनोज वर्मा जो एम्प्लॉय है, इसका अगर पैन कार्ड नंबर है या आधार कार्ड नंबर, ये सारी डिटेल यहाँ पर डाल सकते हैं, जो कि टैक्स में आसान होंगे। यानी जो आपका टीडीएस कटता है या जो आपका पीएफ वगैरह कटता है, यहाँ से वो आसान हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ चीज़ें हैं जो यहाँ पर हम हमें स्किप करना ही पड़ेगा, क्योंकि इन सारी चीज़ों के लिए हमें थोड़ा सा ओरिजिनल वर्क करना पड़ेगा, तभी चीज़ें क्लियर होंगी। फिलहाल यहाँ पर हमारा काम है समझाने का। यहाँ पर अगर आप एक बार समझ जाएंगे तो आप आराम से कभी भी कोई मतलब इस तरह से काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। फिलहाल इसको हम एक्सेप्ट करते हैं। मनोज वर्मा यहाँ पर बन चुका है। वापस चलते हैं, यहाँ पर हम फिर से सेलेक्ट करेंगे हेड ऑफिस और दूसरा एम्प्लॉय हमारा कौन सा है, राहुल राय, ठीक है। राहुल राय एंटर करेंगे। यहाँ पर ये भी क्या है, मैनेजर ही है, ठीक है। अगर आप भूल गए हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मनोज वर्मा, दूसरा कौन है, राहुल राय हैं, जो कि सेल्स मैनेजर हैं, ठीक है। और इनकी जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग है, यानी कि किस डेट में ज्वाइन किया है, तो देखिए एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिए, इनकी जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग है वो फर्स्ट मई है। हालांकि इन तीनों एम्प्लॉय की जो ज्वाइनिंग डेट है वो सेम है, लेकिन जो हमने पिछला एम्प्लॉय बनाया है वो यहाँ पर उसकी डेट गलत है, तो अभी सही कर लेंगे। तो यहाँ पर इसकी क्या है, फर्स्ट मई यानी एक पाँच है, तो यहाँ पर इसको हम सुधार लेंगे, वन माइनस फाइव एंटर करेंगे, ठीक है, एक मई दो हज़ार बाईस, क्लियर है। बाकी यहाँ पर इसका एम्प्लॉय नंबर जीरो टू और यहाँ पर ये सेल्स मैनेजर हैं, ठीक है, एंटर करेंगे। बाकी चीज़ें आपको पता है, यहाँ पर मेल हो गया, बाकी ठीक है, सारा कुछ ऐसे ही एक्सेप्ट कर लेना है, ठीक है। क्लियर हो गया, कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। अब यहाँ पर देखिए दो एम्प्लॉय हम क्रिएट कर चुके हैं। अब जो एम्प्लॉय की डेट हमने गलत कर दी थी, वापस चलते हैं और इसको सही कर लेते हैं। तो सही करने के लिए हमें कहाँ जाना पड़ेगा, अल्टर में, ठीक है। कहाँ जाना पड़ेगा हमें, अल्टर में जाना पड़ेगा, ठीक है। तो अल्टर में चलते हैं, वही सेम ऑप्शन यहाँ पर भी मिलेंगे। और जिस भी चीज़ को आप एडिट करना चाहें, अल्टर करना चाहें, तो यहाँ पर एम्प्लॉय और कौन था, मनोज वर्मा थे, ठीक है। तो इनकी जो यहाँ पर देखिए डेट ऑफ ज्वाइनिंग चेंज कर देंगे, वन माइनस फाइव, क्लियर है। और वापस से इसे कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए दोनों एम्प्लॉय ओके हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर हमें एक और एम्प्लॉय बनाना है, तो वापस चलते हैं क्रिएट में और यहाँ पर फिर से चलते हैं कहाँ, एम्प्लॉय में, ठीक है। तीसरा लास्ट वाला कौन है, पूजा है, ठीक है। तो यहाँ पर पूजा और वर्मा, ठीक है। अंडर यहाँ पर किसके हैं, मैनेजर के ही जाएंगे, ठीक है। तो ये एक सेकंड यहाँ पर देखिए कैटेगरी भी हमें ध्यान रखनी है, हमें जो है हर एक चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। तो हेड ऑफिस कैटेगरी रहेगी। अब यहाँ पर हमारा मैनेजर जो है ये ग्रुप है दिखाई देगा, वरना दिखाई नहीं देगा, ठीक है। तो यहाँ पर वन माइनस फाइव यानी एक पाँच से ज्वाइनिंग है। बाकी डिटेल यहाँ पर एम्प्लॉयर नंबर यहाँ पर जीरो थ्री कर देते हैं, ठीक है। और बाकी यहाँ पर ये किस डिपार्टमेंट से हैं, तो यहाँ पर ये प्रोडक्शन मैनेजर हैं, ठीक है। तो प्रोडक्शन यहाँ पर डाल देते हैं, प्रोडक्शन एंटर करेंगे। बाकी यहाँ पर जेंडर, यहाँ पर ये फीमेल हो जाएगा और बाकी चीज़ें यहाँ पर हम छोड़ देते हैं और फाइनली इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारे तीनों एम्प्लॉय जो हैं वो बन चुके हैं, ठीक है। तो एम्प्लॉय हमने क्रिएट कर लिए, यहाँ पर देखिए बताया भी गया है, यहाँ पर एक एम्प्लॉय को हमने क्रिएट करना बताया, बाकी दो ऐसे ही कर लेने हैं। फिर यहाँ पर हमें क्या करना है, यूनिट क्रिएट करनी है। अब यूनिट क्या है, ठीक है, तो यूनिट क्या मतलब यहाँ पर आ, कि अगर कोई ओवर टाइम करता है तो उसकी जो यूनिट यानी हॉवर्स की यूनिट होगी वो हमें बनानी पड़ेगी। ये इसको बोलते हैं payroll यूनिट, ठीक है। तो ये जो payroll यूनिट है ये कैसे बनेंगी, तो हमें क्या करना है, एक हॉवर्स की बनानी है, एक मिनट की बनानी है। अगर जो कंपनी है वो हॉवर्स के हिसाब से देती है, यानी अगर कोई एम्प्लॉय एक घंटे काम करता है तो एक घंटे का देती है, और अगर वो डेढ़ घंटे काम करता है तब भी उसे एक घंटे का या बढ़ा करके दो घंटे का दिया जाता है। तो यानी हमें मिनट की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि वो मिनट में मिनट का जो है वो काउंट नहीं करती। तो ऐसे में हमें सिर्फ एक ही payroll यूनिट यानी हॉवर्स की बनानी पड़ेगी। लेकिन अगर कंपनी जो है वो डेढ़ घंटे का भी पैसा देती है, यानी मिनट के हिसाब से भी जोड़ती है, तो हमें हॉवर्स और मिनट दो यूनिट बनानी पड़ेंगी और दोनों को यहाँ पर हमें कंपाउंड यूनिट बनाना पड़ेगा, मतलब दोनों को मर्ज करना पड़ेगा। तो ये हमें एक तरह से तीन यूनिट बनानी पड़ेंगी, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर तीनों को बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर सिंपल यूनिट बनानी है, सिंपल सिंपल यानी हॉवर्स और मिनट की, और यहाँ पर ये हमारी क्या होगी, कंपाउंड यूनिट होगी, जिसमें हॉवर्स और मिनट दोनों को यहाँ पर हम डिफाइन कर देंगे, ठीक है। तो यूनिट क्रिएट करने के लिए हमें कहाँ जाना, वहीं सिंपली चलते हैं। आ, सबसे पहले तो वापस आएंगे यहाँ से और ये देखिए यूनिट मिल जाएगा, ठीक है। कहाँ पर, क्रिएट में ही, क्रिएट में जाना है और यहाँ पर payroll मास्टर में यहाँ पर आपको यूनिट मिल जाएगी, ठीक है, वर्क यूनिट। यहाँ अगर नहीं शो हो रही तो शो मोर पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है वो शो होने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर चलते हैं यूनिट में, ठीक है, एंटर करेंगे। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हमें सिंपली वाली बनानी है, यानी कि एच आर एस, ठीक है, हॉवर्स की बनानी है। फॉर्मल नेम में यहाँ पर हम इसे पूरा नाम दे देंगे, यानी कि हॉवर्स का नाम दे देंगे। एंटर करेंगे, यहाँ पर नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस तो हम जीरो कर देंगे, ठीक है, यहाँ पर इसकी हमें ज़रूरत नहीं है और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। दूसरी यहाँ पर हमारी क्या होगी, मिनट की होगी, तो यहाँ पर मिनट हो जाएगा, ठीक है, ये मिनट हो गया और एक्सेप्ट कर लेंगे। दो चीज़ें हो गई। अब यहाँ पर हमें बनाना है कंपाउंड यूनिट, ठीक है। एक चीज़ का और ध्यान रखना है, वो क्या है कि जैसे यहाँ पर अभी हमारे में यहाँ पर जो हम यूनिट बना रहे हैं इसमें चार ऑप्शन आ रहे हैं। अगर आप में कुछ कम या ज़्यादा आ रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर आपको एफ ट्वेल्व की प्रेस करनी है, कॉन्फ़िगरेशन में जाना है और यहाँ से आप देख सकते हैं ऑप्शन कोई भी ऑन या ऑफ कर सकते हैं, यानी कि कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिलहाल यूनिट बनाने के लिए हमें चार ही ऑप्शन की ज़रूरत है, तो बस उतने ही ऑन है। फिलहाल दो यूनिट बन चुकी हैं आवर मिनट की। अब वापस चलते हैं और इसमें चलते हैं कंपाउंड यूनिट में, ठीक है। यहीं पर ऑप्शन मिलेगा कंपाउंड और यहाँ पर सबसे पहले हॉवर्स और यहाँ पर हॉवर्स ऑफ, यानी कितने हॉवर्स यानी कितने मिनट, यहाँ पर 60 और यहाँ पर मिनट। अब देखिए समझिए इसको, यहाँ पर ये क्या हो रहा है, आ, ये बेसिकली यहाँ पर क्या है कि हमने सेट कर दिया फर्स्ट यूनिट हमारी हॉवर्स है, कन्वर्जन ऑफ 60 मिनट, यानी कि ये बेसिकली हमने ये बताया कि 60 minute is equal to one hours, ठीक है। तो अब अगर 130 होगा तो ये इस तरह से 130 ले लेगा, ठीक है। I think यहाँ पर आप समझ रहे होंगे। चलिए तो यहाँ पर हम इसको मिनट सेलेक्ट करके इस तरह से एक बना लेंगे, ठीक है।
एंटर किया और यहाँ पर ये हमारा जो कंपाउंड यूनिट था बन चुका है। अगर आप देखना चाहें तो वापस चलते हैं अल्टर में और यहाँ पर यूनिट वर्क में चलेंगे तो हमें तीन यूनिट यहाँ पर देखने को मिलेंगे, हावर्स, हावर्स ऑफ 60 मिनट और मिनट, ठीक है। चलिए वापस आते हैं और यहाँ पर हमारी यूनिट जो है वो क्रिएट हो चुकी है, ठीक है, वर्क यूनिट या payroll यूनिट। फिर यहाँ पर अटेंडेंस प्रोडक्शन के लिए, अटेंडेंस प्रोडक्शन के लिए यहाँ पर हमें एक पेड लीव बनाना है, एक एब्सेंट बनाना है और एक ओवर टाइम का बनाना है। क्लियर है। अब ये क्या है तो इसको भी समझ लेते हैं थोड़ा सा। देखिए पेड लीव का मतलब ये होता है कि बहुत सारी कंपनियां ऐसी होती हैं जो एम्प्लॉय को जो है लीव दे देती हैं, लेकिन वो पेड लीव होती है, यानी उसकी सैलरी काटी नहीं जाती, ठीक है। तो वो पेड लीव के अंतर्गत आती है, यानी एम्प्लॉय ने छुट्टी तो ली लेकिन उसका पैसा नहीं कटेगा, तो वो पेड लीव हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमें अटेंडेंस प्रोडक्शन टाइप बनाना पड़ेगा, ठीक है। फिर यहाँ पर एब्सेंट की बात करें तो अगर एम्प्लॉय एब्सेंट ही है, यानी उसे कोई, उसने कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी, यानी हमें कुल मिला के उसे एब्सेंट रखना है, तो एब्सेंट यहाँ पर एक यूनिट बनाएंगे। और तीसरी यहाँ पर बनेगी ओवर टाइम की, यानी अगर एम्प्लॉय ओवर टाइम करता है तो यहाँ पर ये प्रोडक्शन यूनिट होती है, तो ये ओवर टाइम का हो गया। ये ओवर टाइम जो है ये प्रोडक्शन यूनिट कहलाता है, ठीक है। बाकी यहाँ पर जो हमने पेड लीव और एब्सेंट वाला बनाया है ये अटेंडेंस हो गया। पेड लीव और ये एब्सेंट ये दोनों क्या हो गए, ये दोनों हो गए अटेंडेंस, और बाकी जो हमारा ओवर टाइम था वो हो गया प्रोडक्शन। I think यहाँ पर आप समझ गए होंगे, ये दोनों चीज़ें एक साथ इसीलिए लिखी हैं क्योंकि एक ही जगह से ये दोनों चीज़ें बनती हैं। बस यहाँ पर देखिए जब पेड लीव बनाएंगे तो यहाँ पर हमें अटेंडेंस टाइप में क्या बताना है कि अटेंडेंस लीव विद पे। अब समझिए अगर पेड लीव होगी तो हम क्या सेट कर देंगे, सेट कर देंगे लीव विद पे, यानी कि छुट्टी है लेकिन पे करना है। तो यहाँ पर जो ऑटोमेटिक कैलकुलेशन होगी उसमें अगर पेड लीव होगा तो उसे प्रेजेंट में ही जोड़ा जाएगा। प्रेजेंट का मतलब कि उसे पेमेंट किया जाएगा, सैलरी काटी नहीं जाएगी। और बाकी अगर लीव विदाउट पे कर देंगे तो लीव विदाउट पे करेंगे किसमें, हम एब्सेंट वाले में। लीव विदाउट पे किसमें करेंगे, एब्सेंट वाले में, कि अगर एब्सेंट है तो हमें उस, मतलब छुट्टी देनी है उसे और विदाउट पे यानी उसका पे नहीं करना है। I think यहाँ पर आप समझ गए होंगे। और बाकी इसमें जो और ऑप्शन तीसरा बचा, तीसरा जो प्रोडक्शन वाला है ये ओवर टाइम में सेलेक्ट करेंगे हम, ओवर टाइम में प्रोडक्शन को सेट करेंगे और उसमें यूनिट बताएंगे। अभी हम तीनों को प्रैक्टिकली देखेंगे, ठीक है, अभी आपको बस बता रहे हैं। और बाकी यहाँ पर एक लास्ट ऑप्शन और मिलता है यूजर डिफाइन, यानी कि इसमें यूजर भी अपनी तरफ से कुछ भी डिफाइन कर सकता है। और इसका जो पीरियड टाइप होगा वो क्या होगा, डे, यानी कि जो पेड लीव होगी या एब्सेंट होगा वो डे के हिसाब से होगा, उसकी यूनिट क्या होगी, डेज में, यानी एक दिन एब्सेंट हुआ, दो दिन, तीन दिन, इस तरह से। तो ये हो गया डेज। और बाकी यहाँ पर जो ओवर टाइम बचा, एक और यहाँ पर ओवर टाइम को भी आप देख लीजिए। ओवर टाइम में अटेंडेंस टाइप प्रोडक्शन होगा और यहाँ पर यूनिट इसकी रहेगी हावर्स ऑफ सिक्सटी मिनट, यानी ये वाली। I think यहाँ पर आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो ये तीनों हमें बनाना है अटेंडेंस प्रोडक्शन, और ये बनेंगे कहाँ से, चलिए चलते हैं यहाँ पर tally Prime में। तो यहाँ पर हमें वापस से क्रिएट में ही जाना है और क्रिएट में जाने के बाद यहाँ पर आप यूनिट वर्क के नीचे देखेंगे तो यहाँ पर अटेंडेंस प्रोडक्शन टाइप मिल जाएगा। तो यहाँ पर एंटर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर नेम, यानी सबसे पहले यहाँ पर हम पेड लीव का ही बना लेते हैं, पेड लीव, ठीक है।
ठीक है, तो यहाँ पर पेड लीव एंटर करेंगे और यहाँ पर एलियास नेम इसका छोड़ देते हैं, ठीक है, आपको इसके बारे में पता है। अंडर यहाँ पर ये किसके जाएगा, प्राइमरी के ही रख लेते हैं। और यहाँ पर ये पेड लीव जो है ये क्या होगा, अटेंडेंस लीव विद पे, यहाँ पर हमने आपको अभी इसको बताया था, तो एंटर करेंगे और ये डेज में रहेगा और इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। पेड लीव का हो गया, एबसेंट का बनाते हैं तो ये हो गया हमारा एबसेंट का, एंटर करेंगे और यहाँ पर क्या होगा, इसको हम अंडर प्राइमरी के ही रखेंगे, एक बार ध्यान रखना, और यहाँ पर लीव विदाउट पे कर देंगे, लीव विदाउट पे, एंटर। और यहाँ पर तीसरा हमारा बचा ओवर टाइम का, ठीक है, तो ये हो गया ओवर टाइम और वापस एंटर करेंगे, इसको भी अंडर प्राइमरी रखेंगे और यहाँ पर सेट करेंगे प्रोडक्शन और यहाँ पर हमारा होगा हावर्स ऑफ 60 मिनट, क्लियर है, और इससे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये हमारी तीनों यहाँ पर जो अटेंडेंस प्रोडक्शन यूनिट है वो बन चुकी है। आई थिंक यहाँ पर आप समझ गए होंगे। अब इसमें एक चीज़ और, अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें प्रेजेंट का तो बना नहीं, ठीक है, तो देखिए प्रेजेंट की हमें ज़रूरत ही नहीं, क्यों? क्योंकि जो एम्प्लॉय होगा, जैसे मान लेते हैं मंथ में थर्टी डेज़ हैं और अगर आपने उस एम्प्लॉय में थर्टी डेज़ में ना ही पेड लीव सेट किया और ना ही एब्सेंट सेट किया, तो इसका मतलब वो थर्टी डेज़ पूरा प्रेजेंट माना जाएगा। मतलब अगर आप मैनुअली जब हम अटेंडेंस लगाएंगे, ठीक है, उसके लिए भी वाउचर होता है, आगे हम पढ़ेंगे, तो जब हम अटेंडेंस किसी एम्प्लॉय की लगाएंगे तो वहाँ पर हम ये बताएंगे कि उसकी पेड लीव कितनी है, जैसे मान लेते हैं टू बता दिया और एब्सेंट उसकी हमने थ्री बता दी। तो ऐसे में क्या होगा कि टू और थ्री ये हमने बताया, मान लेते हैं मंथ जो है वो थर्टी डेज़ का है, तो इस कंडीशन में क्या होगा कि हमारी जो टोटल है वो पाँच लीव है, यानी कि पच्चीस जो है ये आपके प्रेजेंट हो जाएंगे बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है, ये पच्चीस आपके क्या होंगे, प्रेजेंट माने जाएंगे, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो प्रेजेंट माना जाएगा। जब आप पेड लीव या फिर एब्सेंट लगाएंगे तो वो कैलकुलेशन उसमें से माइनस हो जाएगी, ठीक है। तो पच्चीस तो आपका प्रेजेंट हो गया, दो आपकी पेड लीव है, यानी कि आपको सत्ताईस दिन की सैलरी दी जाएगी, तीन दिन की सैलरी नहीं दी जाएगी क्योंकि तीन दिन आपका एब्सेंट लगा हुआ है। आई थिंक समझ गए होंगे, ठीक है। तो इसलिए हमें प्रेजेंट लगाने की ज़रूरत नहीं है, बाय डिफ़ॉल्ट प्रेजेंट होता है, जब आप पेड लीव या एब्सेंट लगाएंगे तो वो आपका एब्सेंट माना जाएगा। आई थिंक समझ गए होंगे, ठीक है। तो ये हो गया। अब यहाँ पर सिक्स नंबर पे हमारा आता है, यानी कि हमें अब क्या करना है, अब हमें पे हेड बनाने हैं। पे हेड यानी कि basic pay, over time, T A, D A, H R A, bonus, P F, ठीक है, ये सब जो है ये पे हेड बनाने हैं। अब पे हेड कैसे बनाएंगे, ये सब क्या है, तो इसको हम अगली वीडियो में देखेंगे, क्योंकि अगली वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ पे हेड ही बनाएंगे, क्योंकि ये पे हेड में अलग अलग टाइप के कई सारे बनाने हैं और साथ में समझना भी है। तो हम पे हेड को अगली वीडियो में देखेंगे कैसे बनाना है। क्लियर है? तो यहाँ तक हम सारा कुछ कंप्लीट कर चुके हैं, कंफ्यूज आप बिल्कुल ना हो। और अगली वीडियो से हम डायरेक्टली जो है वो पे हेड क्रिएट करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं, यहाँ से हम वापस चलते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये हमारी कंपनी है और सारा कुछ ओके है, इतने पर ही यहाँ पर हम क्लोज करके बंद कर देंगे, ठीक है, हम लोग क्लोज कर देंगे। चलिए, तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.